Hello दोस्तों, wazirx के अंदर INR withdrawal करने के, INR को अपने Bank Account में लेने के पूरे प्रोसीजर को आज की इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप देखने वाले हैं। जो भी आपके सवाल हैं wazirx INR withdrawal से लेकर उन सारे सवालों के जवाब आपको आज की इस वीडियो में मिल जाएंगे। ठीक है, तो ये आपका wazirx अकाउंट हो जाता है। ये कोने में फंड्स का ऑप्शन होता है, इस पर क्लिक करना है। ये मेरे पास INR जो फंड्स हैं वो ये हैं। ठीक है, मैं इन्हें withdraw करना चाहता हूं अपने Bank Account में, तो मुझे सिंपली इस पर क्लिक कर देना है और ये withdraw का ऑप्शन दिख जाता है। ये मेरे टोटल फंड्स हैं। ठीक है, withdraw में यहाँ पर क्या होता है, दो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, यहाँ पर IMPS instant withdrawal, जिससे कि आपके तुरंत या फिर 10-15 मिनट या जो भी है थोड़ा कम टाइम में आपके बैंक में पैसे आ जाएंगे, नहीं तो ये NEFT, इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है। अब ये जो है क्या है, इसमें मिनिमम पाँच सौ रुपये withdraw करने पड़ेंगे, मैक्सिमम पाँच लाख एक ट्रांजैक्शन में आप कर सकते हो, टोटल बीस लाख कर सकते हो पूरे दिन में। ठीक है, और प्रोसेसिंग जो टाइम होता है वो दो घंटे भी लग सकते हैं Bank Account के अपने जो टाइम होते हैं उनके हिसाब से, और क्योंकि आज वीक डे है तो यहाँ पर उसके हिसाब से भी कम टाइम लग सकता है। अगर सैटरडे संडे को करा तो हो सकता है ज़्यादा टाइम लग जाए, उस केस में आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद आपके जो वीकेंड वगैरह में होंगे ही नहीं, बैंक हॉलीडेज़ होते हैं, और फीस लगती है पंद्रह रुपये पर ट्रांजैक्शन। आपके पूरे जो ट्रांजैक्शन होगा, कितने भी अमाउंट का, दो लाख हो, तीन लाख हो, या पाँच हज़ार हो, दस हज़ार हो, तो आपको पंद्रह रुपये देने पड़ेंगे इस ऑप्शन पे। दूसरा ऑप्शन हो जाता है ये IMPS वाला। ठीक है, यहाँ पर क्या होता है, पाँच सौ रुपये मिनिमम ट्रांजैक्शन मतलब आपको चाहिए, और पाँच लाख रुपये एक बार में आप कर सकते हो, बीस लाख रुपये पूरे दिन में, और फिर आपको यहाँ पर फीस देनी पड़ती है पच्चीस रुपये। ठीक है, एक ट्रांजैक्शन के ऊपर पच्चीस रुपये, चाहे वो पाँच लाख की हो, चाहे दो लाख की हो, चाहे पाँच हज़ार की हो, चाहे दो हज़ार की हो। ठीक है, मिनिमम पाँच सौ रुपये चाहिए और पच्चीस रुपये आपके कट टू कट कट जाते हैं। ठीक है, तो इन दोनों में से आप कोई सा भी ऑप्शन इस्तेमाल कर सकते हो सहूलियत के हिसाब से। अगर आप पंद्रह रुपये देना चाहते हो तो ये वाला, अगर दस रुपये और ज़्यादा दे सकते हो तो यहाँ पर आप ये वाला इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैं तो यही वाला करके देखने वाला हूँ। ठीक है, इस पर सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद जो बैलेंस है मुझे यहाँ पर दिख जाएगा। ये यहाँ पर आपका अवेलेबल बैलेंस हो जाता है। जो भी आप बैलेंस मतलब यहाँ से निकालना चाहते हो आप अपने आप देख सकते हो। तो मैं यहाँ पर सौ रुपये रोकना चाहता हूँ, तो मैं सिक्स हंड्रेड फोर्टी सेवन रुपये यहाँ पर withdraw करता हूँ। ठीक है, तो withdraw का ये जो अमाउंट है इस पर सिंपली क्लिक करना withdraw के ऑप्शन पे, और यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि फीस पच्चीस रुपये आपकी जाती है, आपको मिलेंगे छः सौ बाईस रुपये आपके Bank Account में। एक बार कंफर्म हो गया तो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन होगा, फिर उसके बाद आपको withdraw वगैरह मिल जाएगा। आर यू श्योर? तो ठीक है, कंफर्म पे सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद मेरे मोबाइल नंबर पे OTP आएगा जो मुझे यहाँ पर डालना होगा। आ चुका है, मैं यहाँ से कॉपी करके और यहाँ पर OTP डाल के ऑथेंटिकेट कर देता हूँ सिंपली। ओके हो गया। Please check your email for confirmation withdrawal request. अभी भी विड्रॉल हुआ नहीं है। अब मुझे ईमेल आएगा, जो मैंने wazirx पे यहाँ पर ईमेल आईडी अपनी दे रखी है, उस ईमेल आईडी के ऊपर मुझे ईमेल आएगा जिसे मुझे कंफर्म करना पड़ेगा, तभी मेरा विड्रॉल यहाँ पर होगा। ओके पे मुझे क्लिक कर देना है और फिर अपनी जीमेल जो ऐप है उसके अंदर जाना है और जिस ईमेल आईडी को आपने दिया है wazirx में, उस ईमेल आईडी के ऊपर आपका ईमेल आ चुका होगा, उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद अप्रूव का ये ऑप्शन आपको दिख जाता है, अप्रूव this withdrawal पे सिंपली क्लिक करना है। एक लोडिंग होगी सिंपली और यहाँ पर क्या होगा, सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, सक्सेसफुल यहाँ पर लिख के आ गया। अब यहाँ पर मैं wazirx में आ जाता हूँ, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। मैंने वहाँ सक्सेसफुल कर दिया तो, तो यहाँ प्रोसेसिंग विड्रॉल का ऑप्शन आ गया है। ठीक है, क्योंकि मैंने ईमेल में जाके मतलब कंफर्म कर दिया था। अब यहाँ पर मैं आपको टाइम दिखा देता हूँ, एक बज के उनतालीस मिनट हो रहे हैं यहाँ पर, और मुझे बैंक की तरफ से मैसेज आ गया है। मेरे बैंक में कोटक का आप देख सकते हैं ये अकाउंट है और मेरे को छः सौ बाईस रुपये रिसीव हो गए हैं। ठीक है, कोई जंप कट नहीं है, कुछ भी नहीं है, कट टू कट सीधा यहाँ पर विड्रॉल यहाँ पर हो भी गया सक्सेसफुल। एक सौ उनतालीस मिनट पे प्रोसेसिंग आ रहा था, एक सौ उनतालीस ही मिनट पे सक्सेसफुल भी हो गया है। लेकिन मैं अगर यहाँ पर आपको टाइम दिखाऊं तो एक बजे इकतालीस मिनट हो चुका है, तो यहाँ पर एक दो मिनट तो हम ले ही सकते हैं, इतनी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर छूटते ही विड्रॉल हो रहे हैं, एक भी मिनट का टाइम नहीं लग रहा, कट टू कट काम बढ़िया तरीके से हो रहा है, कोई जंप कट नहीं है, कुछ भी नहीं है, आपके सामने है सारी चीज़ें। ठीक है, तो इस तरीके से आप wazirx से INR withdraw कर सकते हैं अपने जो Bank Account है उसके अंदर। पूरा प्रोसीजर मैंने आपको दिखाई दिया है, सवाल की कोई गुंजाइश ही नहीं है। अब भी अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कोई दिक्कत है तो आप कमेंट कर सकते हैं। लेकिन एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आपके पास आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे wazirx अकाउंट के अंदर पैसे हैं और मैं बैंक के अंदर उन्हें नहीं विड्रॉल कर पा रहा, और आपके किसी वेबसाइट के ऊपर पैसे हैं जो कि wazirx का जहां पर लोगो लगा हुआ है खाली, तो आपके पैसे 99% ऑफ द चांसेस हैं कि स्कैम में पड़े हुए हैं। ठीक है, क्योंकि wazirx की ये अपनी ऐप है जो कि यहाँ पर प्ले स्टोर पे आपको दिख रहा होगा, प्ले स्टोर पे ये ऐप है, इस ऐप के अंदर और ये अकाउंट है। ठीक है, wazirx की ये ऐप है प्ले स्टोर के अंदर, और ये जो यहाँ पर जो फंड्स मेरे को दिखाई दे रहे हैं ये हैं wazirx मतलब ओरिजिनल, और जो वेबसाइट है wazirx की वो ये है, जिसका जो डोमेन है ऊपर ये जो लिंक है आपको दिखाई दे रही होगी लिंक, ये लिंक है wazirx डॉट कॉम। इसके अलावा कोई भी दूसरी वेबसाइट है जो क्लेम कर रही है कि वो wazirx है या wazirx के साथ जुड़ी हुई है, तो वो स्कैम है और आपके पैसे स्कैम में फंसे हुए हैं। और अगर आपको लग रहा है कि wazirx अपने आप में स्कैम है तो ऐसा नहीं है, वो आपके जो किसी और ने आपने टेलीग्राम वगैरह से यहाँ पर ज्वाइन करा होगा वो wazirx नहीं है, और आपके पैसे Bank Account में इस तरह विड्रॉ नहीं होने वाले, आपको कंप्लेन करनी पड़ेगी साइबर फ्रॉड के अंदर। ठीक है, वो पूरा कैसे क्या करना है उसके लिए आपको एक आर्टिकल मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आपको जरूर जाके देख लेना है। wazirx ये है ओरिजिनल और जो वेबसाइट है वो ये है।
wazirx dot com लिखा हुआ है। इसके अलावा कोई भी दूसरी वेबसाइट wazirx नहीं है, वो स्कैम है, ठीक है। तो इतना ही था आज की इस वीडियो में। अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना ध्यान रखिए, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।